हे गाइस, इस लेक्चर में हम सिलोलिज्म का और एक कंफ्यूजिंग प्रॉब्लम लेंगे जहाँ पे गलती होने के बहुत चांसेस रहते हैं। तो देखते हैं, देखिए यहाँ पे क्या दिया है। स्टेटमेंट है पहला, सम एजुकेटेड आर सिगरेट्स। कुछ जो एजुकेटेड है वो क्या है, सिगरेट्स है, ठीक है। अभी ये जो पार्ट है ये एजुकेटेड और सिगरेट में कॉमन है, राइट। फिर उसके बाद क्या बोलता है कि सम अनएजुकेटेड मीन्स ये बचा हुआ पार्ट, इस बचे हुए पार्ट में से some part are tables means अभी देखिए ये पार्ट जो है एजुकेटेड हो गया, तो फिर रिमेनिंग पार्ट क्या हुआ, अनएजुकेटेड हुआ। तो इसमें से जो कुछ पार्ट है वो क्या है बोल रहा है, टेबल्स है, ठीक है। सो देखिए मैं फिर से बताता हूँ, सम एजुकेटेड आर सिगरेट्स, तो ये जो पार्ट हुआ सिगरेट का ये एजुकेटेड हुआ, फिर बचा हुआ पार्ट क्या हुआ, अनएजुकेटेड हुआ। फिर अनएजुकेटेड में से सम पार्ट क्या है बोल रहा है, टेबल से बोल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया टेबल्स। तो ये दोनों स्टेटमेंट अभी हो गए। इस अभी देखते हैं पहला conclusion, some educated are tables means ये बोल रहा है कि एजुकेटेड और टेबल में कुछ पार्ट कॉमन है। अभी ये डेफिनेट स्टेटमेंट दिया हुआ है, डेफिनेट कंक्लूजन दिया है। क्यों इसे हम डेफिनेट कंक्लूजन बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे नो, नॉट ऐसे वर्ड्स यूज नहीं किए या फिर पॉसिबिलिटी ऐसे वर्ड्स यूज नहीं किए हैं, इसीलिए हमें, हमें इसे डेफिनेट कंक्लूजन बोलते हैं। इस तरह के अगर कंक्लूजन हो तो हमें क्या करना पड़ता है, सिर्फ वेन डायग्राम देख के आंसर बताना पड़ता है। क्या आपको एजुकेटेड और टेबल में कुछ कॉमन दिख रहा है? इनमें कोई कॉम-, कुछ भी कॉमन नहीं है, राइट। इसका मतलब ही क्या हुआ, conclusion one does not follow, ठीक है। अब देखिए कंक्लूजन टू, कंक्लूजन टू ये इम्पॉर्टेंट है, यहाँ पे समझने में गलती हो जाती है। देखिए all educated are not cigarettes, ये बोल रहा है कि सभी एजुकेटेड सिगरेट नहीं होते हैं। अभी इसे समझने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज ये एक हॉस्पिटल है, ठीक है। सोचिए कि ये एक हॉस्पिटल है, अभी इस हॉस्पिटल में मैं बोल रहा हूँ कि इस हॉस्पिटल में आने वाले सभी लोग पेशेंट नहीं होते, ठीक है। मैं क्या बोल रहा हूँ कि इस हॉस्पिटल में आने वाले सभी लोग पेशेंट नहीं होते। इसका ही मतलब क्या हुआ, इस हॉस्पिटल में आने वाले कुछ लोग पेशेंट होते हैं और कुछ लोग पेशेंट नहीं होते हैं। मतलब हम क्या बोल सकते हैं कि सम एजुकेटेड आर सिगरेट्स, और इसी की दूसरी पॉसिबिलिटी कौन सी है, some educated are not cigarettes. इतना समझ में आया? देखिए मैं बोल रहा हूँ कि कुछ इस हॉस्पिटल में आने वाले सभी लोग पेशेंट नहीं होते हैं, ठीक है। इसका मतलब ही क्या हुआ कि कुछ जो लोग होते हैं पेशेंट होते हैं, हॉस्पिटल में आने वाले कुछ लोग पेशेंट होते हैं और कुछ उसके उनके रिश्तेदार वगैरह कोई भी हो सकते हैं, राइट। तो इसका ही मतलब क्या हुआ, कुछ लोग पेशेंट होते हैं और कुछ लोग पेशेंट नहीं होते। इसी को हम क्या बोल सकते हैं कि some peoples are patient and some peoples are not patients. ये दो क्या हो गई, पॉसिबिलिटीज़ हो गई, राइट। तो उसी तरह से all educated are not cigarettes में सम एजुकेटेड आर सिगरेट्स, ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, दूसरा अजम्पशन, अजम्पशन पॉसिबिलिटी कहने से अच्छा है अजम्पशन। दूसरा अजम्पशन क्या होगा कि some educated are not cigarette, ठीक है। अभी हमारे इन दो अजम्पशन में कौन सा अजम्पशन सही है ये हमें देखना है, ठीक है। तो उसके लिए देखिए, उसके लिए मैं कुछ आपको डायग्राम्स, कुछ पॉइंट्स क्लियर करके देता हूँ, शायद उससे आपको समझ में आए। अगर मैं बोल रहा हूँ कि सम ई आर सी, मतलब इसकी डायग्राम क्या हो गई, ये हो गई, राइट, ये ई और सी। अब सम ई आर सी, इसी को मैं क्या बोल सकता हूँ, some C R E, right. इसमें कोई परेशानी नहीं होगी, राइट, बराबर है ना। इसको ही मैं सम सी आर ई बोल सकता हूँ। अभी देखिए सम सी आर ई को मैं किस तरह से निकाल सकता हूँ, सम सी आर ई को मैं इस तरह से भी निकाल सकता हूँ क्या, यही सी हुआ और यही ई हुआ, राइट, इस तरह से भी निकाल सकता हूँ, या फिर इस तरह से भी निकाल सकता हूँ मैं। अगर यहाँ पे मैं ई निकालता हूँ तो भी इसका मतलब होता है कि some C R E. But देखिए अभी इस डायग्राम में क्या हो जाता है, ऑल ई आर सी हो जाता है, right, all E R C हो जाता है। ये, ये यही diagram all E R C बताती है और सम सी आर ई बताती है, राइट।
बट हमारा दिया हुआ कंक्लूजन क्या है कि all educated are not cigarette, means सभी एजुकेटेड सिगरेट नहीं है, कुछ है पर कुछ नहीं है। बट इससे क्या, इससे क्या साबित हो रहा है कि सभी एजुकेटेड सिगरेट है। इसका मतलब ही क्या हुआ, हमारा जो ये अजम्पशन है ये रॉन्ग हो गया, बराबर है। इसका मतलब ये है हमारा पहला अजम्पशन रॉन्ग हो गया। समझ में आ रहा है कि आपको क्यों? क्योंकि हमारे दिए हुए कंक्लूजन को ही इसने रॉन्ग कर दिया, इसलिए पहला अजम्पशन हमारा रॉन्ग हो गया। अभी दूसरा अजम्पशन क्या है, some E are not C. देखिए some E are not C, इसकी डायग्राम क्या हो सकती है, ये है some E are not C. इसको कैसे निकाल सकते हैं हम, ये हुआ ई और ये हुआ सी, राइट। क्या आप इसे ऐसे some E are not C को आप क्या लिख सकते हैं, some C are not E, ऐसा लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं लिख सकते आप, क्योंकि यहाँ पे तो सारे के सारे सी ई हो रहे हैं, मतलब ये तो रॉन्ग हो जाएगा, ये ऐसे लिख ही नहीं सकते। तो देखिए अब इस डायग्राम में, अभी ये डायग्राम जो है ये किसे, जो मेन कंक्लूजन है उसे फॉलो कर रही है कि ये क्या बोल रहा है main conclusion, all educated are not cigarette, सारे एजुकेटेड सिगरेट नहीं है, कुछ एजुकेटेड सिगरेट है। देखिए कुछ एजुकेटेड सिगरेट है जो सी के साथ, जो सी का सभी पार्ट है वो एजुकेटेड के साथ कॉमन है, मतलब कुछ एजुकेटेड सिगरेट हो गए, पर ये जो पार्ट है बाकी का ये तो सिगरेट नहीं है, मतलब हमारे दिए हुए कंक्लूजन को फॉलो कर रहा है, मेन कंक्लूजन को ये फॉलो कर रहा है। इसका ही मतलब क्या हुआ, all educated are not cigarette को हम क्या बोल सकते हैं, some educated are not cigarette, ऐसे बोल सकते हैं। देखिए अगर आपको ये समझ में नहीं आया हो तो आप फिर से इस वीडियो को देख लीजिए और इस कंसेप्ट को क्लियर कर लीजिए, ठीक है। तो all educated are not cigarette जब भी हो तो उसका मतलब क्या हुआ, some educated are not cigarette. अब इस, इस स्टेटमेंट को तो आप आसान से सॉल्व कर सकते हैं, इस टाइप के स्टेटमेंट हमने बहुत बार लिए। देखिए some educated are not cigarette C, मतलब ये हो गया निगेटिव। निगेटिव में हम क्या चेक करते हैं, पॉसिबिलिटी। अब देखिए ई और सी, इसमें तो कुछ पार्ट ऑलरेडी कॉमन है और हम इसको बढ़ा के पूरा ले भी सकते, पूरे सी को ले सकते या फिर पूरे ई को ले सकते एक साथ अंदर, क्योंकि ऐसा करने से हमें कोई रोक नहीं रहा। इसका मतलब ही क्या हुआ, ये जो है, ये जो कंक्लूजन दिया हुआ है सेकंड, वो रॉन्ग हो गया, राइट। समझ में आया आपको? तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा neither one nor two follows, neither one nor two, right. अभी इस टाइप के एग्जाम्पल में आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी जैसी है, जब भी all not या फिर नॉट ऑल, जैसे इस एग्जाम्पल में all not use हुआ है, या फिर अगर यूज हुआ हो नो, नो ऑल या फिर नॉट ऑल, ऐसा यूज हुआ हो, तब उसका मतलब होता है सम नॉट। हमेशा सम नॉट यूज करना है। और क्यों होता है सम नॉट, ये मैंने यहाँ पे प्रूव करके दिखाया है, ठीक है। पहले हमने दो अजम्पशन दिए कि कौन से पॉसिबिलिटीज है, मैंने आपको ए हॉस्पिटल का एग्जांपल लेके बताया था, ठीक है। पेशेंट मतलब सब, सब पीपल आते हैं हॉस्पिटल में, उनमें से सभी के सभी पेशेंट नहीं होते, कुछ पेशेंट होते हैं और कुछ नहीं होते। इसका मतलब some patients are, some peoples are patient and some peoples are not patient, ये दो अजम्पशन हुए। फिर उसी के मुताबिक some E are not C और some C, some E are C, ऐसे दो अजम्पशन हो गए, राइट। फिर मैंने पहले अजम्पशन को लिया और उसे रॉन्ग प्रूफ किया। वो रॉन्ग प्रूफ क्यों हुआ? क्योंकि मेन जो कंक्लूजन है जिससे ये अजम्पशन आए, ये उसी को फॉल्स कर रहा था, तो ये तो पॉसिबल नहीं है, जहाँ से आए उसी को फॉल्स नहीं कर सकता। अगर फॉल्स कर रहा है तो मतलब ये हमारा अजम्पशन ही गलत है। इस तरीके से ये अजम्पशन गलत हुआ था, पर सेकंड अजम्पशन हमारा सही रहा था। तो इसी का मतलब था कि all educated are not C और सिगरेट, इसका मतलब होता है कि some E are not C, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर ये प्रूफ नहीं भी समझ में आया तो आपको याद क्या रखना है, all not या फिर नॉट ऑल हो तो उसका मतलब क्या होता है, सम नॉट, ठीक है। इतना भी याद रखा तो भी काफ़ी है। चलिए, तो इसका आंसर होगा नाइदर वन नॉर टू।